हिंद दोस्तों, नमस्कार। मैं Awaneesh Dubey नेशन फर्स्ट में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज बातें मैं खुद से शुरू करना चाहूँगा और खुद का मतलब मैं अपने आप से। दोस्तों, मैंने कोई खास पढ़ाई नहीं की, कोई ऐसी डिग्री नहीं ली जिस पे मैं आपको बोलूं कि आप मुझ पे गर्व करिए। और मैंने दो ही अक्षर पढ़े, वो भी उल्टे, बोले तो बीए, और बीए मैं समझता हूं शायद उसी को ग्रेजुएशन कंप्लीट बोलते होंगे। लेकिन मैं तीन विषय में मैंने बीए किया, भूगोल, नागरिक शास्त्र और समाजशास्त्र। हो सकता है मुझे भूगोल, समाजशास्त्र और नागरिक शास्त्र के आप क्वेश्चन पूछें तो मैं ना बता पाऊं, आप मुझसे ज्यादा ज्ञान में बड़े होंगे। लेकिन इन तीन विषयों को मैंने भूगोल, नागरिक शास्त्र और समाजशास्त्र, इन शब्दों के समूह का जो अर्थ होता है उसको मैंने बराबर समझा। किताब में तो नहीं पढ़ा जितना आप सोचते होंगे, लेकिन समझा मैंने उसको बराबर। और तीनों चीज यही बोलती है, भूगोल वो चीज जो हमेशा इतिहास में बदलता रहा है, नागरिक शास्त्र वो चीज जो किसी भी समाज के अंदर, किसी भी देश के अंदर रह रहा उस देश का नागरिक, उसके प्रति उसमें विवेचना की गई है, उसमें व्याख्यान है, आप समाज के अंदर कैसे एक नागरिक की भूमिका अदा करेंगे। और समाजशास्त्र, उसका मतलब मैं समझता हूं कि यही होता है कि समाज में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, करना क्या चाहिए, यही कुछ मतलब उसका भी होता है। और मैं इतना जानता हूं, संविधान जो आज देश के अंदर बहुत लोग बोल रहे हैं संविधान खतरे में है, संविधान खतरे में है, मैं उस संविधान की शपथ लेना चाहता हूं जिस संविधान में श्री रामचंद्र मात, माता जानकी, भगवान श्री कृष्ण नटराजन, बहुत सारे हमारे ऐतिहासिक महापुरुष राणा प्रताप, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, और उसमें मुगल बादशाह अकबर का भी चित्र है। मैं उस संविधान की शपथ लेना चाहता हूं।
और उस संविधान की मैं शपथ नहीं लेना चाहता जिस संविधान को ये लोग रोड पे ऊपर लेकर बैठे हैं। मैं उस मूल प्रति की शपथ लेना चाहता हूं और मैं उस शपथ आज ये लेना चाहता हूं और ले रहा हूं। अगर आप भी अपने आप को इस देश का नागरिक समझते हैं, इस समाज में अपने आप को खुद को आप अगर महसूस करते हैं, तो आप भी मेरे साथ एक कसम लीजिए। और कसम ये कि जब संविधान के रचयिताओं ने संविधान के अंदर धर्मनिरपेक्षता का और शब्द नहीं जोड़ा और उसको संविधान का ही अपमान करते हुए ना किसी बहस, ना किसी राज्यसभा, ना किसी लोकसभा, ना संसद, ना विधानसभा, इमरजेंसी के काल में उस शब्द को जो डाला गया, वो शब्द कहीं ना कहीं आज देश को तोड़ने का काम कर रहा है। और यही संविधान के जो शपथ लेने वाले थे, इन्होंने ही उस समय भी देश को तोड़ा था और आज भी हमने ये सबक नहीं लिया। हम अपनी जिम्मेदारी से हमेशा मुकरते रहे। अगर उस समय भी हमारे और आपके जैसे खड़े रहे होते तो देश नहीं बढ़ पाता, और जब देश बढ़ता तो कायदे से बढ़ता। अगर बटा भी, जिस बात पे सहमति बनी भी, उसके बाद ये फिर अपनी मनमानी कोई भी इस देश के अंदर कैसे कर सकता है? जब उस संविधान के दायरे में रहने की उसने उस समय उन लोगों ने निर्णय लिया, तो आज संविधान को तोड़ने की बात कैसे कर रहे हैं? कैसे बोल रहे हैं अफजल हम शर्मिंदा हैं? कोई बोल रहा है कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, कोई प्लान भी बना लेता है पाँच लाख लोगों को तैयार करके, कहीं शाहीन बाग बना दिया जाता है तो कहीं जम्मू और कश्मीर बना दिया जाता है। मुझे अफसोस होता है कि हमारी उस कालखंड की पीढ़ियों ने देश को बंटने दिया, लेकिन मैं नहीं चाहता कि मेरी आने वाली पीढ़ियां ये इस बात को कहें कि मेरे बाप दादे जो थे उनकी वजह से इस देश का भूगोल बदल गया। बार बार बदला, उन लोगों ने भी कोशिश नहीं की। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आपको जाकर शाहीन बाग एक बनाकर बैठना है। मैं आपको नहीं बोल रहा हूं कि लाउड स्पीकरों से आपको अलाउड करना है कि इतने लोग काटे जाएंगे, ये लोग मारे जाएंगे, ऐसा नहीं कहना है आपको। अगर संविधान की हम बातें कर रहे हैं तो संविधान के तहत आप सिर्फ बोलिए, अपनी बात को बोलिए। आपके पास सोशल मीडिया है और कम से कम जाग जाइए। और मेरा ये वीडियो आपकी पीढ़ियां क्या कहेंगी, आपके बारे में क्या सोचेंगी मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरे यहाँ जो भी पीढ़ियां अगर कभी ऐसा वक्त आपकी वजह से आया कि अगर उनको अफसोस करना पड़ा तो कम से कम एक गर्व तो जरूर करेंगे कि मेरे बाप दादे थे जिन्होंने आवाज उठाई थी।
अगर आप नहीं उठा सकते आवाज तो मैं समझता हूं कि आप इस संविधान के दायरे में नहीं रह रहे हैं, क्योंकि कोई भी संविधान किसी भी देश को तोड़ने की इजाजत नहीं देता है और कोई भी संविधान किसी भी घुसपैठियों को अपने देश के अंदर बर्दाश्त नहीं करता है। एक चीज मैं पहले बोल देना चाहता हूं, देख लीजिए कोई भी संविधान किसी भी देश का हो या हमारे यहां का संविधान हमेशा, जब हमारे यहां के संविधान की शपथ लेने वालों ने ही संविधान की रक्षा नहीं की तो हमारा और आपका दायित्व तो और बढ़ जाता है कि हम संविधान की बात करें और संविधान की रक्षा के लिए आवाज उठाएं। बहुत लोग संविधान संविधान कर रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि जब धर्मनिरपेक्षता शब्द नहीं जोड़ा जा रहा था तो जब जोड़ा गया तो उसका विरोध क्यों नहीं किया आप लोगों ने? क्या संविधान तब खतरे में नहीं था? अब तो पूरा देश खतरे में आ गया उसकी वजह से, उसी की वजह से पूरा जम्मू कश्मीर खतरे में था। अगर कोई देशभक्त प्रधानमंत्री बनता है तो उसके ऊपर उंगलियां उठाई जाती है, और कोई अगर देशभक्त प्रधानमंत्री बनता है और बोलता है कि पहला हक मुसलमानों का है, तो मैं कैसे समझ लूं कि संविधान बराबरी की बात कर रहा है, जो आज असदुद्दीन ओवैसी ने एक क्लिप डाला अपने ट्विटर पे और उन्होंने दिखाया कि संविधान बराबरी की बात करता है। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि कौन से संविधान को आप मानते हैं और कौन सी प्रति आपके घर में है, और अगर वो प्रति नहीं है जो मूल प्रति है संविधान की, तो आप किस संविधान की रक्षा की बात कर रहे हैं और किस संविधान से वो चीज निकाल के लाए हैं, और क्यों मैं मानूं उस संविधान को जो मेरे देश का मूल है ही नहीं। मेरे देश का मूल सनातन है, मैं सनातन को मानूंगा, और मेरे संविधान में मेरे मूल की जो भावना है वो छिपी हुई है, मैं उस संविधान को मानता हूं। और मैं नहीं चाहूंगा कि मेरी आने वाली पीढ़ियां मुझ पे उंगली उठाएं जैसे मैं आज उठा रहा हूं उस अपने कालखंड के अपने पीढ़ियों से जिन्होंने देश का बंटवारा होने दिया। शिकवे शिकायत तो बहुत सारे हैं मेरे, और आज के नहीं हैं। जब से इस देश के इतिहास को इस देश की मूल भावना के साथ छेड़छाड़ किया गया, मैं तब से सवाल उठाना चाहता हूं। लेकिन अगर आज संविधान की बात हो रही है जिसमें आपको भी वही, वही हक दिया गया है जो मुझे दिया गया है, तो मैं उसी संविधान की बात करना चाहता हूं। कम से कम आप उसी संविधान की बात करिए। अगर मेरे सवाल आपको जायज लगते हों तो कम से कम इस संविधान की शपथ लेने वालों के तक जरूर पहुंचाइए। आपसे मेरा निवेदन हाथ जोड़ करके है, कम से कम अब तो जाग जाइए। मैं आपको तलवार चलाने के लिए नहीं बोल रहा हूं, मैं आपको शाहीन बाग बनाने के लिए नहीं बोल रहा, मैं आपको ये नहीं बोल रहा कि स्पीकरों में बोलो कि हम मारेंगे काटेंगे तुम काफिर हो, लेकिन जो संविधान बोलता है उसकी तो बात करो।
क्यों नहीं करना चाहते हो तुम? जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अगर देश के अंदर हो तो आपका ये कर्तव्य बनता है, आपका ये दायित्व बनता है, आप आवाज उठाइए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।